तो आपको तस्वीरें दिखाते हैं इसके पहले दिल्ली-गाजीपुर बॉर्डर पर किस तरीके से आज किसानों को हटाया गया वहां से, और इस समय हालात यह हैं कि सड़क खाली करा ली गई है। वहां पर चौतरफा किसानों की घेरेबंदी के बीच बातचीत विज्ञान भवन में चल रही है। आपको दोनों जगह लेकर चलेंगे, गाजीपुर बॉर्डर दिल्ली, ऐश्वर्या पालीवाल हमारी सहयोगी वहां से मौजूद है लाइव हमारे साथ, और विज्ञान भवन जहां पर किसानों के साथ बातचीत इस वक्त सरकार के मंत्री कर रहे हैं। पहले हिमांशु मिश्रा, बात से बनेगी बात, क्या लगता है आज?
देखिए रोहित, मुझे जहां तक सूचना मिल रही है उसके हिसाब से सरकार की तरफ से जो है अब जो पॉइंट बाय पॉइंट किसानों ने रखा था, कृषि बिलों को लेकर जो सवाल उठाए थे उनका जवाब दिया जा रहा है। लेकिन आज सहमति नहीं बन, बनती नजर आ रही है, क्योंकि जिस तरीके का रुख किसानों ने अपनाया, उन्होंने कहा है कि जब तक इन सभी 35 सवालों का जवाब नहीं दिया जाएगा सरकार की तरफ से, इनको वो मानने के लिए तैयार नहीं है। बातचीत का दौर तो जारी रहेगा, लेकिन उसके साथ साथ आंदोलन भी जारी रहेगा। कि जबकि सरकार ये चाहती है कि बातचीत चलती रहे लेकिन आंदोलन को जो है वो समाप्त कर दिया जाए, ऐसा किसान मानने को तैयार नहीं है। और ये कोशिश लगातार जो है सरकार की तरफ से है कि आंदोलन को जल्द से जल्द जो है समाप्त किया जाए और दिल्ली के जो बॉर्डर हैं उनको खोल दिया जाए, क्योंकि लोगों को बहुत परेशानी हो रही है। लेकिन MSP को लेकर सरकार की तरफ से ये हो सकता है कि एक लिखित आश्वासन जो है वो दे दिया जाए। ये बात मैं हम लोग आज तक सुबह से कह रहा है कि जो MSP है वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से है, कोई उसके लिए संसद से कानून पास नहीं करना पड़ेगा, एक नोटिफिकेशन करना होगा, क्योंकि MSP जो है वो कैबिनेट अप्रूव करती है, उसके लिए किसी संसद से आपको जो है उसको पास नहीं कराना पड़ता है।
ठीक है,
लेकिन फिर भी सरकार अभी भी इस पूरे पक्ष को सुन रही है, उस पर अंतिम फैसला जो है वो बैठक के बाद होगा, इन सबको सुनने के बाद। अगर किसान संगठन नहीं मानते हैं, लेकिन संगठनों ने साफ कर दिया जिस तरीके से लंच का उन्होंने बहिष्कार किया, उन्होंने कहा कि नहीं, हम अपना खाना खुद लेके आए हैं, हमारा खाना आया है, हम अपना खाना खाएंगे।
ठीक, हिमांशु वापस आते हैं आपके पास। सिंघू बॉर्डर इस वक्त अरविंद ओझा हमारे साथ वहां पर मौजूद हैं। किसानों ने सरकार का खाना नहीं खाया, अपना।